पुलिस का नाम सुनते ही हाथ पैर फूल जाते हैं अगर कभी पुलिस के चकर में पढ़ गए तो ये समझ नहीं आता कि क्या करें क्या ना करें लेकिन डरने की जरूरत नहीं है दंड प्रक्रिय सहिंता याने की CRPC ने आपको कुछ अधिकार दिये हैं जब पुलिस आप पर कारवाई करने आए तो आप इन अधिकारों का प्रयोग कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको वो कौन-कौन से अधिकार मिले हैं जिसका प्योग आप पुलिस या कारवाई के वक्त कर सकते हैं आईए जानते हैं कुछ अधिकार जो कानून ने देश के हर नागरिक को दिये हैं जब पुलिस आपको गिरफतार करने आए तो CRPC की धारा 50 के अनुसार आपको यदिकार दिया गया है कि आप पुलिस से अपनी गिरफतारी का कारण पूछ सके और पुलिस को ये कारण बताना भी पड़ेगा आपको गिरफतार करने के लिए जो पुलिस अधिकारी आया है उनका वर्दी में होना आविशक है साथ ही उनकी वर्दी पर उनका नेम प्लेट भी होना चाहिए और उस पर साफ साफ शब्दों में पुलिस अधिकार का नाम लिखा होना चाहिए CRPC की धारा 51A के मताबिक गिरफतार की व्यक्ति को अधिकार होता है कि वो अपनी गिरफतारी की जानकारी अपने परिवार को दे सके अगर वो देने में असमर्थ है तो पुलिस को खुद उसके परिवार को जानकारी देनी होगी CRPC की धारा 41 B के अनुसार पुलिस को एक arrest memo तियार करना होता है जिसमें गिरफतार करने वाले पुलिस अधिकारी की rank, गिरफतार करने का time और पुलिस अधिकारी के अतिरिक्तवा मौझूद प्रतक्ष दर्शी के भी हस्ताक्षर होते हैं इस मैमों में गिरफतार किये गए व्यक्ति से भी हस्ताप्षर कराना अनिवार रहे है CRPC की धारा 54 के मुताबिक गिरफतार किया गया व्यक्ति अगर मेडिकल जाच की मांग करता है तो पुलिस को उसकी मेडिकल जाच करनी होगी मेडिकल जाज करने का फायदा ये है कि अगर आपके शरीड में कोई चोट नहीं है तो कस्टेडी में अगर आपको कोई चोट लगती है तो उसकी जिम्मेदारी पुलिस की होगी और ये आपके पास पुलिस के खिलाप एक सब्बूत होगा कानून के मताबिक गिरफतार किये वक्ति की हर 48 गंटे बाद मेडिकल जाज कराई जाने चाहिए CRPC की धारा 57 के मताबिक पुलिस किसी व्यक्ति को 24 गंटे से ज़्यादा हिरासत में नहीं ले सकती है अगर पुलिस किसी को 24 गंटे से जादा हिरासत में रखती है तो उसे CRPC की धारा 56 के मुताबिक मजिस्ट्रेट की इजादत लेनी होगी और मजिस्ट्रेट को ये बताना होगा कि क्यों हिरासत की अब्दी बढ़ाई जा रही है CRPC की धारा 41 डी के अनुसार गिरफतार किये वक्ति के पास या धिकार होता है कि वो पुलिस जाच के दोरान कभी भी अपने वकील और अपने परीजनों से बात चीत कर सके अगर कोई अपराद गंबीर नहीं है तो गिरफतार किये जाने वाले वक्ति को गिरफतारी वारेंट देखने का अधिकार है लेकिन अगर अपराद गंबीर है तो पुलिस बिना वारेंट भी गिरफतार कर सकती है भारतिये दंड सहीता ने महिलाओं को कुछ विशेश अधिकार दिये हैं CRPC की धारा 46 एक एनुसार किसी भी महिला को सूरज डूबने के बाद और सूरज निकलने से पहले गिरफतार नहीं किया जा सकता तेकिन अगर कभी ऐसी परिस्ति आई कि महिला को रात में ही गिरफतार करना होगा तो पुलिस को एरिया मजिस्ट्रेट से इजादत लेनी होगी CRPC की धारा 46 के मताबिक महिला को केवल महिला पुलिस कर्मी ही गिरफतार कर सकती है कोई पूरुष पुलिसकर में किसी महिला को हाथ नहीं लगा सकता CRPC धारा पच्पन एक के मुताबिक गिरफ़तार किये गये व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्त का ख्याल पुलिस को रखना होता है दंड सहिता के अलावा भारतिय समिदान ने भी आपको कुछ मौलिक अधिकार दिये हैं अगर किसी व्यक्ति को गैर कानून धंग से गिरफ़तार किया जाता है तो ये भारतिय समिदान के अनुछेद 20, 21 और 22 में दिये गए मौलिक अधिकारों का हनन है समिदान के अनुछेद 20 के अनुसार एक व्यक्ति को एक अभिरात के लिए सिर्फ एक बार सजा होगी अपरादी को अपराद करते वक्त जो कानून है उसी के हिसाब से सजा मिलेगी अपराद करने के बाद अगर कोई नया कानून बना तो उसके हिसाब से सदान नहीं हो सकती पुलिस किसी भी व्यक्ति को खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाद दिन नहीं कर सकती सविधान के अनुछेद 21 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंतरता से वंचित नहीं किया जा सकता सनिदान के नुचेद 22 के नुसार अगर किसी व्यक्ति को मनमाने तरीके से हिरासत में लिया गया हो तो उसे तीम तरह की स्वतंत्रता मिलती है पहली हिरासत में लेने का कारण बताना होगा दूसरी 24 गंटे के अंदर उसे मजिस्टेट के सामने पेश करना होगा और तीसरी गिरफतार व्यक्ति को अपनी पसंद का वकिल चुनने का अधिकार होगा अगर ये अधिकार आपको पता हो तो कोई भी आपको गैर कानून धन से गिरफतार नहीं कर सकता इसलिए अपने इन अधिकारों के बारे में जान ले और याद रखे